smartphone charging पहले की तुलना में काफ़ी बदल गया है। कंपनियाँ अब Technology के साथ स्मार्टफोन लॉन्च कर रही है। ज़्यादातर स्मार्टफोन डेढ़ से दो घंटे में charge हो जाते हैं। अगर आपका smartphone charge होने में इससे ज़्यादा समय ले रहा है तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। आज मैं इस video में आपको उन कारणों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपके स्मार्टफोन को स्लो बनाते हैं, यानी कि charge होने में। पहला पॉइंट है यहाँ पे खराब एडेप्टर या केबल। ज़्यादातर ऐसा होता है कि खराबी फ़ोन में नहीं बल्कि चार्जर में होती है। ऐसे में आपको सलाह ये दी जाती है कि फ़ोन के साथ आने वाले केबल या फिर एडेप्टर से ही अपना phone charge करें। ये पर्सनली मैं सलाह दे रहा हूँ आप लोगों को। अगर फ़ोन के साथ आया चार्जर ख़राब हो गया है तो ओरिजिनल चार्जर ही खरीदें। कई बार ऐसा होता है कि केबल बाहर से तो ठीक दिखता है, लेकिन अंदर उसमें कुछ खराबी रहती है, जिसकी वजह से charging slow होती है। ऐसे में आपको चार्जर बदल लेने की ज़रूरत है। सेकंड पॉइंट यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, कमज़ोर power source. Guys, slow charging के लिए आप हमेशा चार्जर केबल को दोष नहीं दे सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि आप वीक पावर सोर्स का इस्तेमाल कर रहे हो, यानी कि जहाँ पे आपने अपना चार्जर लगाया है, अपना एडेप्टर लगाया है, वहाँ से ही जो पीछे से बिजली हो वो स्लो आ रही हो। ऐसे में अगर आपका वायरलेस चार्जर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको क्या करना है कि आपको अपना वायरलेस चार्जर उसे चेंज कर लेना और तार वाली चार्जर पे शिफ्ट हो जाना है। गाइस, तीसरा पॉइंट मैं आपको बताने से पहले बता देता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे channel ko subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel ko subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि जो भी video मैं अपलोड करूँ सीधे सीधे आपको नोटिफिकेशन मिले और आप उस video को देख के आनंद ले सको। सेकेंड चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आपने video को subscribe किया हुआ है तो प्लीज़ Like कर दीजिए और Comment कर दीजिए, जो भी आपके प्रॉब्लम है बिल्कुल आपको सोल्यूशन दिया जाएगा। तीसरा मैं आपको बता जा रहा हूँ बैकग्राउंड ऐप। गाइज, अगर आपका फ़ोन धीमा charge हो रहा है, इसके लिए आप हार्डवेयर को जिम्मेदार नहीं दे सकते हो। फ़ोन में सॉफ्टवेयर की खराबी की वजह से भी charging slow हो सकती है। ऐसे में कुछ ऑप्शन, ऐसे में कुछ सॉफ्टवेयर्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहला है पेटीएम। गाइस, पेटीएम बहुत ज़्यादा बैटरी खाता है, तो अगर आपके बैकग्राउंड में पेटीएम है तो उसे हटाइए, सेटिंग्स में जाइए, एप्लीकेशंस पे जाइए, पेटीएम पे क्लिक कीजिए, बैकग्राउंड जो बैकग्राउंड लिखा हुआ आता है उस पर वहाँ पे उसे ऑफ कर दीजिए, आपकी बैटरी ज़्यादा नहीं होगी। दूसरा सबसे बड़ा ऐप है बैटरी को खाने का, वो ये है ट्रू कॉलर। तो ट्रू कॉलर को भी आप इसी तरह से जो आपने परमिशन दी है बैकग्राउंड में चलने की, उसे ऑफ कर दीजिए, ताकि आप अच्छे से जो आपकी बैटरी है वो चल सके और ज़्यादा जल्दी आपकी जो बैटरी है वो चल सके। सारे तरीके आजमा लेने के बाद अगर अभी भी आपका फ़ोन slow charge हो रहा है तो परेशानी आपके फ़ोन के यूएसबी पोर्ट में हो सकती है। कई ऐसा बहुत से लोग बोलते हैं कि उनका फ़ोन slow charge हो रहा है, उनका तार भी ठीक है, फ़ोन भी ठीक है, बट सब कुछ ठीक है, बट सिर्फ उनका जो यूएसबी पोर्ट होता है ना, जहाँ पे वो केबल लगाते अपने फ़ोन में, उसमें खराबी होती है। तो काफ़ी समय से फ़ोन इस्तेमाल होने के चलते कई बार इसमें कुछ गंदगी जमा हो जाती है या फिर ये अंदर से ही डैमेज हो जाता है। ऐसे में आपको इसे एक बार साफ़ करना चाहिए और अगर आपको लगता है कि इसे ठीक कराना चाहिए तो आप इसे रिप्लेस भी करा सकते हैं और रिप्लेस कराना ही बेहतर ऑप्शन होगा। गाइस, अगर आपको ये video पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ और प्लीज़ कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए। Thank you.